रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, तू चलता जा, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया अच्छी वाली चल रही है। और इन्हीं उम्मीदों के साथ आज का ये सेशन शुरू होगा। हाँ, एक चीज़ पहले मैं बता दूं कि जो सिर्फ पढ़ने वाले हैं, ये क्लास सिर्फ उनके लिए है। जो मजा लेने वाले हैं, हेलो मोहित कैसे हो, हेलो काजल कहाँ से हो, कैसी हो, ये सब करने वालों के लिए आज ये क्लास बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे रहेगा। कमेंट में एक ही नहीं पढ़ूंगा, लास्ट में कोई डाउट होगा कमेंट करना, लास्ट में मोबाइल नंबर अपना दूंगा, शेयर करूंगा, उस पर अपने डाउट पूछना। तो जो सिर्फ पढ़ने वाले हैं वो इस क्लास को अगले 15-20 मिनट तक ध्यान से देखेंगे। जो मजा लेने वाले हैं उनके आज बुरे दिन आ गए हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। टेलीग्राम पे अगर हमें अभी तक फॉलो नहीं किया है तो भैया फॉलो कर लेना बाबू, क्योंकि टेलीग्राम पे हम आपको सारी क्लास का नोट्स, पीडीएफ और जो कुछ भी हमारे पास है सारी संपत्ति आपको इसी पे भेजेंगे। ठीक है, आगे बढ़ें, मतलब क्लास वाली। चलिए भैया नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाओ। देखिए, हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेकर के आए हैं और कुछ प्रैक्टिस सेट हो जाए जिससे कि परीक्षा में बहुत बेहतरीन नंबर मिले। आप ये समझ लो कि इस वीडियो से आपको कम से कम पाँच नंबर पक्का है। ठीक है, पाँच नंबर फिक्स है। तो वीडियो में जितने क्वेश्चन जितने टाइप कराए जाएंगे उन्हें बड़े प्यार से देखना और लास्ट तक देखना, छोड़ के नहीं जाना। ठीक है, हो सकता है वीडियो आपको कुछ देर में मिले दस बजे के बाद, लेकिन मिलेगा बेहतरीन। कह रहा कि यदि संख्या three five seven A one जो दिया है ये तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है, अगर ये तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है तो पूछ रहा है कि भैया ए का मान बताओ। देखो बबुआ, इसमें क्या है ना, ये जो नंबरवा दिया गया है ना, कह रहा है कि तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है, और अगर आपको तीन का विभाज्यता नियम नहीं आता है तो फिर आपके लिए परेशानी है। ये आपका पहला ही चैप्टर है विभाज्यता नियम, उसमें से कुछ ना कुछ जरूर आएगा, ऐसा हो नहीं सकता कि विभाज्यता नियम वाले से कुछ ना आए। तो उम्मीद पूरा है कि कुछ ना कुछ जरूर आएगा। ठीक है, तीन का विभाज्यता नियम होता है साथी मेरे कि दी गई संख्या के अंकों का जो योग है, सम है, वो तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होना चाहिए, तीन से पूर्णतः विभाज्य होना चाहिए, तब फिर वो पूरी संख्या तीन से विभाजित होती है, मतलब पूर्णतः विभाजित होती है, अन्यथा नहीं होती है। तो इनका सम करेंगे, पाँच तीन आठ सात पंद्रह एक सोलह, यानी सोलह प्लस ए। अब एक बात बताओ, सिक्सटीन में हम क्या जोड़ दें कि जो संख्या आए वो तीन से पूरा तरह कट जाए? तो भैया हो, अगर सिक्सटीन में आप एक जोड़ोगे तो कितना होगा जानते हो? सिक्सटीन में एक जोड़ोगे तो सत्रह होगा। अब सत्रह तो तीन से पूर्णतः कटेगा नहीं, विभाजित होगा नहीं, कंप्लीटली डिविजिबल नहीं होगा ना। लेकिन अगर हम इसकी जगह पर दो रख दें तो बताओ, अठारह आएगा। अब अठारह तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है, है ना, तो हम कह सकते हैं कि वो न्यूनतम मान, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं पूछा था, लेकिन जो सबसे पहले मिल गया हम वही आंसर लिखेंगे। तो हमारा आंसर क्या होगा, दो। क्या होगा, दो। यानी वो संख्या क्या है, दो है, जो अगर हम एक ही जगह पर रख देंगे तो ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी। ठीक है भैया, तो आप कह सकते हो तीन पाँच सात दो और एक। इसे चाहो तो आप तीन से भाग दे के देख लो, तीन से पूर्णता कट जाएगा। नहीं विश्वास है तो भाग कर लो कैलकुलेटर से या मोबाइल से, एक पूर्ण संख्या आएगी। ठीक है, सभी समझ गए ना मेरी बातों को? तो आगे बढ़ सकते हैं हम नेक्स्ट सवाल की तरफ। बहुत जल्दी आगे बढ़ते हैं, देखिएगा मगर प्यार से, टेंशन नहीं लेने का। हम्म, यहाँ पे समझाने के लिए लिख देता हूँ, सोलह प्लस दो बराबर अठारह, अतः वो संख्या बराबर क्या है, दो है। ठीक है, देखिए इतनी जल्दी एक क्वेश्चन हो गया, फटाफट फटाक देना भैया। चलें आगे बढ़े। चलो बहुत अच्छे से हो गया, रिवीजन भी हो गया इसका। आपके लिए एक स्पेशल ऑफर चल रहा है, अगर आप चाहें तो इसे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बारे में ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगा। वैसे रियल में इसका प्राइस टू थ्री नाइन सिक्स है, अभी ऑफर लिमिटेड समय के लिए है। सभी सेमेस्टर मिलेगा, चारों सेमेस्टर, वैलिडिटी होगी पूरे दो साल, जब तक d.el.ed खत्म हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बारह अठारह व तीस। देखो भैया ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है बाबू, तो इसमें से एक आध क्वेश्चन ना आए ऐसा हो नहीं सकता है। तो बारह अठारह व तीस का क्या बोल रहा है, एलसीएम, बताओ क्या होगा। आपको देखने में आसान लग रहा होगा, सस्ता लग रहा होगा, लेकिन परीक्षा में एक आध जरूर पूछता है, है ना। चलिए बता ही देता हूँ। इसका हम भाग विधि से करेंगे, जिसमें एक में सबका निकाल देते हैं। ठीक है, तो बारह अठारह और तीस, क्योंकि हमें बेसिक विधि करना है इसलिए सबसे पहले हम दो से डिविजिबल करेंगे, जब तक दो से कटेगा तब तक। ठीक है, तो दो से अगर भाग करोगे बारह में छः आएगा, अठारह में दो से भाग करोगे नौ आएगा, तीस में दो से भाग करोगे पंद्रह आएगा। फिर दो से भाग करेंगे छः में तीन आएगा, दो से इसमें पूर्णता भाग जाएगा नहीं, तो जो कंप्लीटली डिविजिबल नहीं होता उनको वैसे लिख देते हैं। ठीक, अब तीन से करेंगे तीन एक कम तीन, तीन त्रिक का नौ, तीन पचे पंद्रह। फिर तीन से करेंगे पाँच उतार लेंगे। फिर क्या करेंगे पाँच से, पाँच से पाँच में भाग करोगे एक आएगा। ये आपका हो गया क्या, गुणनखंड हो गया। क्या हो गया भैया, ये आपका फैक्टर हो गया। अब मैं इसको साइड रख के आपको थोड़ा बेहतरीन कुछ और समझाता हूँ।
देखो इधर इसको साइड कर लो, जगह थोड़ा हो जाए, यही तो एक अच्छी बात है भाई, पैसा खर्चा करोगे तो सुविधा मिलेगी अच्छी। चाइना का विकास है ये, समझ लो जो देख रहे हो, ये चाइना का टेक्नोलॉजी है। चलो आगे बढ़े, हमें क्या निकालना था, एलसीएम ना, तो एलसीएम बराबर क्या हो जाएगा, देखो दो से दो बार, तीन से दो बार, तीन से भी दो बार, तो दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच, ठीक है। ये क्या है कंप्लीटली आपका एलसीएम के लिए, दो दूना चार, तिहाई बारह, तिहाई छत्तीस पंचे, छत्तीस पंचे, ए भैया कर लो ना यार, या देखो पाँच छंग तीस, हासिल तीन, पाँच तीन पंद्रह, तीन अठारह, यानी एलसीएम क्या हो गया एक सौ अस्सी, यानी वो संख्या एक सौ अस्सी है जिसे अगर हम बारह से भाग करें, अठारह से करें या तीस से करें तो पूर्णतः विभाजित हो जाएगी और शेषफल क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। सभी मेरी बात को समझ पाए? मेरी बातों से रिलेट कर रहे हो कि नहीं? बता देना अगर कोई डाउट होगा, टेंशन नहीं लेने का एक भी, ठीक है ना भाई। आगे बढ़ूं फिर हम, हम्म चलो इनको देख लो, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इनको लिखना चाहो तो लिख लो, इधर साइड में दिख रहा है ना, चल नहीं रहा है का ये, लिख लीजिए जिनको लिखना है। वैसे इसका पीडीएफ दे देंगे, ठीक है। इसका पीडीएफ हम PVR study के जो टेलीग्राम का चैनल है ना भैया, उसमें भेज देंगे। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए जल्दी करिए, हो गया। ये लास्ट में पाँच था, उधर साइड में हमें लगता चला गया, नहीं दिख रहा है ना, ये लास्ट में पाँच था, समझ ही गए हो आप, क्या दिखाऊं, दिखाई देता हूँ यार, क्या बताऊं मैं, इसी में तो घनचक्कड़ हो जा रहा हूँ मैं। ये क्या था, पाँच था, लो दिख गया, हाँ दिख गया, ठीक है, तो ये आंसर हो गया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिएगा क्लास को पूरा एंड तक प्यार तक से देखिएगा, जाइएगा नहीं। कम समय में सीखना है तो PVR study app download करिए और एप्लीकेशन में जा करके प्यार से आप सुपर फास्ट तरीके वाली हमारी स्पेशल बैच ज्वाइन कर सकते हो। फ्री भी है, सब्सक्रिप्शन भी। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, भाग विधि से एलसीएम। वैसे तो भाग विधि कर रहे थे ना अब तक, तो गुणनखंड विधि से कर लो फिर। चलो विधि दोनों आनी चाहिए, गुणनखंड विधि और भाग विधि, क्योंकि परीक्षा में किसी भी विधि से पूछ सकता है, ये बात आपके दिमाग में रहना चाहिए। सेवेंटी सेवन, एट्टी एट व वन थर्टी टू का गुणनखंड विधि से गुणनखंड विधि से क्या करना है, एलसीएम। ठीक है भैया, फैक्टर विधि आपको आना चाहिए क्योंकि परीक्षा में कोई भी मेथड पूछा जा सकता है। ये प्रैक्टिस सेट कर रहे हो इसलिए आपको सब आना चाहिए। चलो फटाफट फास्ट करते हैं। सबसे पहले साथियों हम सारे नंबर्स लिखेंगे, उनके फैक्टर लिखेंगे साइड में आगे। ठीक है बाबुआ, ठीक है भैया, यही तो था ना। चलो फैक्टर करना आपको आता है, अगर नहीं आता तो कमेंट करना, मैं फैक्टर करना भी बता दूंगा। ठीक है, सेवेंटी सेवन का फैक्टर करोगे seven into eleven into one, इसका करोगे तो दो, फिर दो से काटोगे चौवालीस, देखो दो से एक बार भाग करोगे फोर्टी फोर, फिर दो से भाग करोगे ट्वेंटी टू, फिर दो से भाग करोगे तो इलेवन और फिर इलेवन आएगा। दो दूना चार दूना आठ और ग्यारह अट्ठे अट्ठासी। कोई कंफ्यूजन कोई डाउट तो मुझे बता देना। इसको क्या करोगे, दो से भाग करोगे तो दो छंग बारह और दो छंग बारह, सिक्सटी सिक्स आएगा। फिर दो से भाग करोगे थर्टी थ्री आएगा, फिर तीन से भाग करोगे इलेवन आएगा, फिर इलेवन से करोगे फिर वन से। नहीं समझ में आएगा फैक्टर कमेंट करना कि मुझे गुणनखंड नहीं आ रहा है, मैं उसका वीडियो अलग से दे दूंगा, यहाँ पे नहीं हो पाएगा। दो दूना चार तिहाई बारह और बारह का ग्यारह में गुणा कर लो तो बारह एक कम बारह का दो हासिल एक। ले भैया ले, काहे गरिया होता। ग्यारह दूना बाईस का दो हासिल एक, ग्यारह कम ग्यारह एक बारह, नहीं ग्यारह दो तेरह। समझ में आया? ये हो गया फैक्टर। अब क्या करना है समझना। आ, साथ ही मेरे, अब इसमें काम करना है, पता है क्या करना है? सुनो ना, समझो ना। पहले जो सब में कॉमन है उनको लिख लेंगे। तो देखो सब में कॉमन क्या है, वन है, तीनों में है, और कोई वो नंबर है जो सब में है? नहीं है ना, हम्म नहीं है ना। तो नीचे लिखेंगे एलसीएम बराबर, पहले तो वन लिख लो इंटू। अब देखेंगे कि कोई नंबर दो में कॉमन है। एक चीज ध्यान रखना, पहले ये देखेंगे सब में है, अगर सब में नहीं है तो फिर क्या कोई दो में है? देखो ये दो है भैया, इसमें भी है, इनको यहाँ लिख लो साइड में। एक ठी दो और भी है, इनको भी लिख लो। ग्यारह भी है एक ठी, अरे ग्यारह तो सब में था यार, ये भाई ग्यारह तो सब में था, लोचा हो रहा था ये। ठीक है, तीन भी है क्या? नहीं। आ, सेवन है क्या दो में? नहीं है ना। तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम क्लियर कर सकते हैं। देखो भैया ग्यारह था जो तीनों में था और एक था और ये दो दो था, ठीक है बस। तो ग्यारह चौक चौवालीस, इसका आंसर कितना आ गया फोर्टी फोर। क्या ये सही है?
फोर्टी फोर एक ऐसा नंबर है, यार मुझे तो गड़बड़ लग रहा है, ये क्या निकाल रहे हैं हम लोग, एलसीएम निकाल रहे हैं ना, सॉरी एक मिनट, ये तो एचसीएफ हो गया, ये तो एचसीएफ हो गया, कुछ नहीं हुआ है, रुको ये कुछ नहीं हुआ, एक मिनट एक मिनट, पहले तो मैंने सबको लिख दिया, अब जो किसी में कॉमन नहीं है उनको भी लेते हैं एलसीएम में, यही तो लोचा हो जाता है। अब कॉमन कौन कौन नहीं था, दो और एक तीन और एक सात, ये छूट रहे थे, गुणे दो गुणा तीन गुणा सात। मतलब कहने का ये है, इसका ये मतलब होता है कि कोई भी नंबर जो दो जगह लिखा गया उसे रिपीट करके मत लिखो, बाकी सबको लिखना है। ये सेम भारतीय कानून की तरह है। भारतीय संविधान का कानून ये कहता है कि किसी भी एक निर्दोष को सजा नहीं होनी चाहिए, उसके बदले में भले सौ दोष ही छूट जाएं, समझ रहे हो। तो वैसे ये क्या कहता है कि कोई भी नंबर जो है जो रिपीट वाला है वो दोबारा इसमें रिपीट ना हो, बाकी लेके सबको चलना, छोड़ना किसी को नहीं। तो गुणा कर लो, दो दूना चार और दूना आठ, आठ त्रिक चौबीस। ठीक है भैया, मैंने छोटे छोटे का कर लिया, बड़े बड़े का कर लिया, लेकिन ये कहीं ना कहीं गड़बड़ कर जाएगा। क्या ही गड़बड़ कर जाएगा, कर लो। दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, चौबीस का गुणा करना है सेवेंटी सेवन में, क्योंकि इसका करेंगे ग्यारह फतेह सतहत्तर। अब सबको इसका पहाड़ा नहीं आता होगा। एक चीज़ और अच्छी बात है कि आपके चैप्टर में गुणा करने वाला भी एक अध्याय है। d.el.ed सेकंड सेमेस्टर में परीक्षा में आपसे गुणा करना भी पूछ सकता है। ठीक है भैया, तो आपको गुणा करना भी आना चाहिए। मैं वो आपको यहाँ मौका मिला है बता ही देता हूँ। देखो सेवेंटी सेवन का चौबीस में गुणा करना है, ये आपके परीक्षा के सिलेबस में है, पाठ्यक्रम में आना चाहिए। हो सकता है एक आध नंबर में कहीं ऐसे पूछ ले, ऐसे करके दिखाना पड़ेगा, कैलकुलेटर में सिर्फ आंसर नहीं लिखना है। अगर पेपर में छोटे में भी आ गया तो आपको ऐसे विस्तार से करके दिखाना होगा, तभी नंबर मिलेगा। तो देखो चार सत्ते अट्ठाईस, हासिल कितना आया दो, और चार सत्ते अट्ठाईस दो उनतीस, अट्ठाईस दो उनतीस होता है। अरे यार चार सत्ते अट्ठाईस का आठ हासिल दो, चार सत्ते अट्ठाईस दो तीस होता है, कितना होगा तीस। अब ध्यान रहे कि जो नंबर लास्ट में होता है उसके नीचे क्रॉस कर देते हैं। अब दो से गुणा करेंगे, दो सत्ते चौदह चार हासिल एक, और दो सत्ते चौदह एक पंद्रह, जोड़ लो, ये आठ हो गया, ये चार हो गया, ये पाँच तीन आठ हो गया, ये एक हो गया, अठारह अड़तालीस आ गया। ये क्या हो गया आपका एलसीएम हो गया। जानते हो एलसीएम क्या है? एलसीएम एक ऐसी संख्या है जिसको अगर हम 77 से भाग करें, 88 से करें या 132 से करें बाबू, सबसे भाग करने पर ये पूर्णतः कट जाना चाहिए। ठीक है, इसका यही मतलब होता है। समझ गए ना भैया बाबू? तो फट से लिख लो, भाग करके देख लो। अठारह अड़तालीस में आप सेवेंटी सेवन से भाग करोगे चौबीस आएगा, करके देख लो। इससे भाग करोगे तो क्या आएगा, चौबीस आएगा, इसको भाग कर लो। अगर आप इसको एट्टी एट से भाग करोगे ट्वेंटी वन आएगा, कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा। और एक सौ बत्तीस से करोगे तो कितना आएगा, कैलकुलेटर से ही करके दिखा देता हूँ।
एक सौ बत्तीस से करोगे तो चौदह आएगा, यानी ये आंसर सही है। याद रखना, कोई ऐसा एलसीएम सही नहीं हो सकता अगर उसमें उस नंबर से भाग करने पर जीरो शेषफल ना आए, ठीक है। अगर ये ऐसा नंबर आ जाता जिसमें हम इससे भाग करते और जीरो शेषफल आता ही नहीं, तब ये एलसीएम गलत था। समझ में आया ना? तो तरीका सही होना चाहिए, बाकी चीज़ें सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लिख लीजिए, जल्दी आगे बढ़ें, जल्दी करिए। देखिए ये क्लास आज सिर्फ पढ़ने वालों के लिए है, जो मजा लेने वाले बच्चे हैं, इंजॉयमेंट वाले, उनके लिए बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट, चल भैया अगला, अगला कुछ है? हाँ, इसका जो सब्सक्रिप्शन बेस्ड प्लान होता है बेसिक मैथ का, स्पेशल हमारे कुछ videos rajkumar Yadav sir math वाले चैनल पे आते हैं, जिस पे एकदम प्रीमियम कंटेंट आता है। अगर यहाँ पर आपको सारे कंटेंट नहीं मिल रहे हैं तो वो इस पे मिल जाएंगे। Rajkumar Yadav sir maths channel का नाम है, इसे नोट करके रख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यूट्यूब पे जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आइए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, भाग विधि से एचसीएफ। देखो एलसीएम एचसीएफ का एक बड़ा अध्याय है, इसमें से कुछ ना कुछ जरूर आएगा। क्वेश्चन नंबर चार या तीन क्या था? चार नंबर था। चल भैया, एक सौ पाँच, एक सौ पचहत्तर व दो दो पाँच का एचसीएफ फाइंड करनी है, वो भी भाग विधि से। ठीक है भैया, तो देखिएगा मगर प्यार से। आइए आ, कैसे करते हैं समझिएगा अच्छे से, ठीक है, पक्का? चलो, सबसे पहले जो छोटा संख्या होता है उससे भाग करते हैं। किसको भैया? हो बहुत आसान है, तीन संख्या है तो पहले दो छोटी संख्याएं ले लेते हैं, आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। जो सबसे छोटी संख्या उससे भाग करोगे, सबसे छोटी 105 है, उससे भाग करोगे जो मीडियम वाली है, ठीक है। 105 का भाग अगर दो बार ले जाओगे तो 210 जाएगा, इसलिए एक ही बार जाएगा। घटा लो जीरो, सात में से जीरो सात, सही है, सत्तर आया। देखो एक चीज मैं बताऊं, अभी हम लोग क्या हैं, अपने माता पिता के लिए बच्चे हैं, और हम चाहे बुढ़े हो जाएं लेकिन फिर भी माँ बाप के लिए बच्चे ही रहते हैं, है ना, ये बात सही है। लेकिन अभी इसमें से कुछ लोगों के आ गए हैं, कहो कुछ लोगों को भी आने वाले हैं। अगर आपके भी न्यू न्यू प्रोडक्ट आ जाएंगे चिल्ले मुल्ले तो क्या होंगे, मतलब मेरी बात को बुरा नहीं लीजिएगा, सॉरी अगर कुछ अलग निकल गया तो, मेरा मतलब बच्चे, तो आप भी क्या हो जाएंगे, गार्जियन हो जाएंगे, मतलब माँ बाप बन जाएंगे, है ना, फिर वो बच्चे हो जाएंगे, और उन बच्चों की नई जनरेशन आएगी तो वो भी क्या हो जाएंगे, पेरेंट्स हो जाएंगे, उनके भी बच्चे हो जाएंगे। तो मैं ये सिखाना चाहता हूँ यहाँ पर इनसे भाग हुआ था, ये भाजक था, ये भाज्य था, यानी ये डिवाइजर था, ये डिविडेंड था, ये क्वेशिएंट था, भागफल था। अब अगली जनरेशन यहाँ से ऐसे शुरू हो जाती है एफ ए, और ये जो भाजक था वो यहाँ आकर के भाज्य बन जाता है। समझ में आया? यानी पीढ़ी बदल गई, इनका ओहदा पद बदल गया, बस फिर भाग करते हैं, फिर एक बार जाएगा, घटाओगे पैंतीस आएगा। यही तरीका फिर इसको ऐसे खींचते हैं और ये यहाँ आ जाता है। ठीक है भैया, तो पैंतीस दूना सत्तर। बातों को समझते चलो। ये घटाने पे आ गया जीरो शेषफल। लास्ट में जो जीता वही सिकंदर। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे एग्जाम होते हैं, जैसे सीजीएल में हो गया, एसएससी में दो तीन स्टेप होते हैं, चार जो भी, लास्ट में जो क्वालिफाई करता नौकरी उसी को मिलती है। तो वैसे क्या है, यहाँ पर भाजक तो हर कोई रहा है, भाजक तो हर कोई रहा है, लेकिन लास्ट में जिससे कट के जीरो आ जाए शेषफल, वही क्या होता है, आंसर होता है। लेकिन अभी यहाँ नहीं, अभी एक नंबर और बचा है, अभी उससे भी लड़ना है। अगर उसको भी काट के जीरो आ जाएगा तब ये आंसर होगा पैंतीस, अन्यथा पैंतीस आंसर नहीं होगा। समझ रहे हो ना? हाँ समझ रहे हो? चलो आ, इनको साइड कर दूं क्या? इनको थोड़ा साइड कर सकता हूँ, जगह है, ठीक है। लो दिख रहा है ना, इनको टेंशन नहीं लेने का भैया। लो चलो हट जाओ, इसी का पार्ट है, अभी अलग नहीं है, हमारे में जगह नहीं इसलिए मैंने इसको थोड़ा साइड किया, बाकी पेज वही है। ठीक है, अब जो यहाँ पर लास्ट में जिससे कटा था, इस नंबर से भाग करते हैं जो एक संख्या लास्ट में बची थी, छोड़ा था। कितनी बार जाएगा? तीन का भाग इक्कीस में ट्राई करो, सात बार जाएगा। आप सोचो सात बार ले जाएंगे तो कितना आएगा? सात पचे पैंतीस का पाँच हासिल तीन, सात दूना चौदह, तीन सत्रह। क्या हो, क्या हो रहा है, गड़बड़ हो रहा है। सात पचे पैंतीस का पाँच हासिल तीन, सात त्रिक इक्कीस तीन, ए भैया इक्कीस तीन चौबीस भाई हो, ज़्यादा हो जाएगा तो छः बार जाएगा। छः पंचे तीस हासिल तीन, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस। समझ रहे हो क्यों? इसको घटाओगे आप तो पंद्रह आएगा। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन नहीं ना? देखो आंसर बदल जाएगा, आंसर बदल जाएगा, युग बदल गया, अब नहीं आंसर आने वाला वो। अब फिर ये क्या हो जाएगा, जैसे पहले बताया हूँ, घटाओगे बीस आएगा, अब ये क्या हो जाएगा पंद्रह। यार ये कुछ गड़बड़ हो गया क्या भाई कहीं? हाँ कहीं कुछ गड़बड़ हो गया मुझे लग रहा है।
पंद्रह दूना तीस जाएगा, गड़बड़ तो मेरा दिमाग का खोपड़ी में हो रहा है। यहाँ देखो देखो दिमाग कहीं और चला गया ना, उसके पास चला गया, समझ रहे हो कहाँ चला गया। पंद्रह दूना तीस घटाने पाँच आएगा। अब ये पाँच हो जाएगा भाजक और ये पंद्रह यहाँ आ जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, ये घटाने पे क्या आ गया यहाँ पे जीरो। ठीक है भैया, सभी को समझ में आ गया ना। तो लास्ट में जिस नंबर से कंप्लीटली डिविजिबल हुआ है वो माना जाता है आंसर, यानी यहाँ पर एच सी एफ होगा मेरे भैया मेरे बाबू, वो होगा पाँच। सभी को समझ में आया, लिख लो जल्दी से। कोई डाउट कोई तकलीफ दुख दर्द है तो मुझे बता देना, टेंशन नहीं लेना। चार क्वेश्चन हो गया, चलो बहुत जल्दी फास्ट पांचवा क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन थोड़े बड़े हैं इसलिए टाइम लग रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, आगे चलें। चलो क्वेश्चन नंबर पांचवा कह रहा है, ध्यान देना, चौबीस छत्तीस और अड़तालीस का क्या करना है। चौबीस छत्तीस और अड़तालीस का एच सी एफ कितने लोग कर लेंगे? एच सी एफ गुणनखंड विधि से, गुणनखंड विधि से। देखो टाइम हो चुका है क्लास का, मैं टेलीग्राम में सूचित कर देता हूं साथियों को कि आज ये क्लास जो है ना आधा घंटा बाद लेट आएगी, लेट में आएगी, क्योंकि कहते हैं देर से आए दुरुस्त आए, तो आज वो होगा, आज थोड़ा देर होगा। साथियों आज d.el.ed सेकंड सेमेस्टर गणित का वीडियो रात दस बजकर तीस मिनट से आएगा और बहुत ही बेहतरीन वीडियो होगा, इसलिए कोई सोएगा नहीं, ठीक है। तो टेलीग्राम में मैं सूचित कर दिया हूं, अगर आप हमें टेलीग्राम में नहीं ज्वाइन किए हो तो कर लेना भैया, अगर अच्छे से पढ़ना है तो, ठीक है। चलिए क्या करना है बाबू, इनको गुणनखंड विधि से, इधर जगह खराब ना करो, इधर पूरा दिखता है ना, हाँ यहाँ तक दिख रहा है। चलो फिर नंबर लिखते हैं, फिर इनके फैक्टर करते हैं। दो दूना चार, देखो दो से भाग करोगे बारह आएगा, दो से भाग करोगे छः आएगा, दो से भाग करोगे तीन आएगा, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, दो से भाग करोगे अठारह आएगा, फिर दो से भाग करोगे नौ आएगा, फिर तीन से तीन से, ठीक है। दो से भाग करोगे इसको चौबीस आएगा, फिर दो से करोगे बारह आएगा, फिर दो से करोगे छः आएगा, फिर दो से करोगे तीन आएगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तीन अड़तालीस, ठीक है। क्या करना भैया बाबू भैया, एच सी एफ करना है। सबसे पहले देखेंगे कॉमन, क्या देखेंगे भैया, एच सी एफ के लिए कॉमन देखेंगे बाबू, दो है, एवं देख लो भाई, इसमें भी दो है, आ, और कोई नंबर जो सब में हो, तीन है, और कोई ऐसी गिनती जो सब में हो? नहीं है भैया, दो दूना चार तीन बारह। बस इसमें जो सब में होता है सिर्फ वही लेते हैं, बाकी जो सब में कॉमन नहीं है उसको नहीं लेते हैं। ये हो गया एच सी एफ, क्या हो गया बारह। उत्तर की जांच कर सकते हो, कैसे बताऊं? उत्तर की जांच करने का ये तरीका है कि जो संख्या एच सी एफ आई है ना, इससे भाग करने पर ये तीनों नंबर जीरो शेषफल दें, मतलब कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएं, जो कि साफ दिख रहा है कि बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस हो रहा है ना। इसके पीछे एक और तर्क है कि ये वो बड़े से बड़ा संख्या होना चाहिए जिससे भाग करने पर ये पूरा पूरा कट जाए। वैसे तो दो से भाग करेंगे तब भी ये सब कट जाएंगी, चार से भाग करेंगे तब भी ये सब कट जाएंगी ना। आठ में नहीं होगा ऐसा, आठ में ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, बट ये नहीं होगा। ठीक है, तो नौ में भी दो सब नहीं होंगे, बारह में तीनों हो जाएंगे। लिख लो जल्दी से, आगे बढ़ें। इसमें कोई डाउट, तकलीफ, दुख दर्द तो बता दो मुझे, नहीं ना? ठीक है, बस पच्चीस मिनट में पांच क्वेश्चन मिलते हैं अगले क्लास में। हमारी कोशिश थी बहुत टाइम बचाने की, लेकिन साथियों समझाना पड़ता है, थोड़ा टाइम लग जाता है, माफ़ी चाहते हैं। टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। पच्चीस मिनट में पाँच क्वेश्चन बहुत बड़ी बात है, लाइव क्लास होता ना तो पाँच क्वेश्चन में एक घंटा लग जाता है। तो वीडियो देखें जो पढ़ने वाले हैं, बहुत बेहतरीन वीडियो दूंगा।